Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे ट्रांसलेशन को, और ये ट्रांसलेशन जो होगा हिंदी टू इंग्लिश होगा, ठीक है। और आप इस सीरीज़ को कम्प्लीटली वॉच ज़रूर कर लेना। इसमें आपको मैं सारे ही जितने भी इंपॉर्टेंट टाइप के बन सकते हैं ट्रांसलेशन की एक्सरसाइजेज वो सब कंप्लीट कराने वाला हूँ, और Hindi to English, English to Hindi दोनों ही कवर करा रहा हूँ। तो इस सीरीज़ को ज़रूर आप वॉच करना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप कम्प्लीटली वॉच कर सकते हो इस सीरीज़ को। इसके साथ ही साथ जो है आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी पीडीएफ का लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड करके देख सकते हो, उसको भी ट्रांसलेशन कर सकते हो, राइट दोस्तों। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इस बुक को ले सकते हो जिसमें आपको फिफ्टी प्लस जो है प्रैक्टिस के सेट्स मिल जाते हैं और उनको आप तैयार कर सकते हो बढ़िया तरीके से, विद सोल्यूशन आपको मिलता है इनका। और इस बुक में कंप्लीट ग्रामर कवर की गई है विद एग्जांपल्स, ठीक है। तो आपको आसानी रहेगी कैसे ट्रांसलेट करना है और बिल्कुल बारीकियों से सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है। और एक बार अगर आप इस बुक को रीड कर लेते हो तो आपकी ट्रांसलेशन से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं वो सॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। आसानी से आप ट्रांसलेशन करना सीख सकते हो। और ख़ास बात यह है कि इसमें आपको फिफ्टी प्लस प्रैक्टिस के सेट्स मिलते हैं जिससे आप एक्सटेंसिवली प्रैक्टिस भी कर सकते हो, राइट दोस्तों। और लोएस्ट कॉस्ट में बुक मिल जाएगी आपको, एडिशनल थर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को बाय कर सकते हो, राइट दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, लेट्स स्टार्ट. तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको पैसेज दिया गया है, इसको आपको ट्रांसलेट करना है और हम लोग इसको ट्रांसलेट करेंगे और मैं बताता चलूँगा कैसे बेसिकली आपको अप्रोच रखनी है एग्जाम में, ठीक है। तो लाइन बाय लाइन हम लोग इसको देखते चलते हैं कैसे आप इसको ट्रांसलेट कर सकते हो बेस्ट पॉसिबल वे में, राइट। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देखना, जब मैं लाइन बाय लाइन आपको ट्रांसलेशन दूंगा, इसको पूरा जब वॉच कर लोगे उसके बाद आपको क्या करना है, पीडीएफ जो है इसकी डाउनलोड करनी है और उसके बाद इसी पेज को ओपन करके आपको अपने मन से इसका ट्रांसलेशन करना है, ठीक है। तो जब आप अपने मन से करोगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो रही है और क्या-क्या आपके वीक पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका एक तरह से जो है आप प्रैक्टिस भी करोगे, साथ ही साथ आप जो है उसको एनालाइज भी कर सकोगे कि कहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो रही है ट्रांसलेशन में, राइट दोस्तों। तो यही अप्रोच आपको निगाह फॉलो करते हुए चलना है इसी अप्रोच को, राइट। तो दोस्तों जैसा कि पहला सेंटेंस यहाँ पर दिया है, अपने सपनों को पूरा करने के लिए और वो व्यक्ति बनने के लिए जो आप बनना चाहते हैं, आपको अपने कार्यों पर ध्यान देना शुरू करना होगा। अपने आप से पूछें, क्या मैं ऐसा कुछ कर रहा हूँ जो मुझे जीवन में वहाँ ले जाए जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे आप समझिएगा ज़रा। तो यहाँ पर शुरुआत आप कैसे करोगे, यहाँ पर जैसे ये एक सेगमेंट इसका ये कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए और वो व्यक्ति बनने के लिए जो आप बनना चाहते हैं, ठीक है, आपको अपने कार्यों पर ध्यान देना शुरू करना होगा। ये पूरा सेंटेंस है, इसको आपको सबसे पहले ट्रांसलेट करना है, ठीक है। तो कैसे करोगे, In order to achieve your dreams, यानी अपने सपनों को पूरा करने के लिए, and be the person you want to be, यानी जो पर्सन आप बनना चाहते हो वो बनने के लिए, you will have to start paying attention to your actions, यानी कि आपको अपने एक्शंस पे अटेंशन देना शुरू करना होगा, यानी कि आप अपने जो भी कार्य कर रहे हो उस पर ध्यान देना शुरू करना पड़ेगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ तक आप इसका ट्रांसलेशन करोगे। उसके बाद देखो कहा जा रहा है आपने अपने आप से पूछें, क्या मैं ऐसा कुछ कर रहा हूँ जो मुझे जीवन में वहाँ ले जाए जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ। ठीक है, तो आप अपने से पूछें, इसको कैसे लिखोगे, आस्क योर सेल्फ, यानी आप अपने आप से पूछो कि if what is what I am doing going to lead me to where I want to be in life. ठीक है, यानी कि मैं क्या कुछ ऐसा कर रहा हूँ जिससे मैं वहाँ पहुँच सकूँ जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर इसका ट्रांसलेशन कर सकते हो और आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे। इस तरह के सेंटेंस जो है ट्रांसलेशन में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, इसीलिए मैं थोड़ा सा लेवल आपका बढ़ा रहा हूँ। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे वैसे वैसे आप हर लेवल के क्वेश्चंस कर पाओगे, हर लेवल का ट्रांसलेशन कर पाओगे, राइट दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। अगला आपको बोला जा रहा है कि अपने खाली समय को उन चीज़ों को करने में लगाएँ जो आपका समय बर्बाद करने के बजाय आपको आनंद दे। ठीक है, तो इसको कैसे लगे लिखेंगे, try to spend your free time doing things that you can you enjoy doing. ठीक है, या आप यहाँ पर सिंपली जो बोला गया है इसको इस तरह से लिख सकते हो, try to spend your free time, यानी अपना टाइम जो है, जो फ्री टाइम है उसको कहाँ पे खर्च करना है, doing things that you enjoy doing, यानी जो आपको काम करना अच्छा लगता है उनको करने में, रादर देन वेस्टिंग टाइम। ठीक है, यानी समय बर्बाद करने से जो काम आपको करना अच्छा लगता है उन कामों को करें अपने फ्री टाइम में, राइट। इसके बाद देखो फॉर एग्जाम्पल आगे दिया, उदाहरण के लिए अपने सप्ताह को टेलीविज़न देखने में बिताने के बजाय अपने शौक या प्रियजनों या नए दोस्तों के साथ समय बिताने के लिए उपयोग करें। ठीक है, अब एग्जाम्पल के लिए, जैसे उदाहरण के लिए हम लोग लिख सकते हैं for example rather than spending your weekends watching television, यानी टेलीविज़न देखने के बजाय हमें क्या करना पड़े चाहिए, spend them partaking in your hobbies और spending time with loved ones and new friends, यानी अपना समय जो है अपनी हॉबीज़ में या फिर हमें वहाँ पे समय बिताना चाहिए जहाँ जिनको हम चाहते हैं या फिर जो हमारे फ्रेंड हैं, ठीक है, उनके साथ रहकर अपना समय बिताना चाहिए फ्री टाइम को। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर आप इसको ट्रांसलेट कर सकते हो और धीरे धीरे से आप इसको ट्रांसलेशन करना शुरू करोगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आती जाएगी और यहाँ तक आई होप आप लोग समझ पाए होंगे इसको बेहतर तरीके से।
आगे बढ़ते हैं, व्यवस्था से अपनी उत्पादकता को मापें, उपलब्धि को नहीं। अब देखो ये सेंटेंस थोड़ा सा अलग बन सकता है आपसे, ठीक है। अब इसको कैसे लिख, लिखोगे? अब व्यस्तता का मतलब क्या होता है? किसी काम में व्यस्त होना, बिजीनेस, जिसको इंगेज होना भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो measure your productivity by engagement, यानी अपनी प्रोडक्टिविटी को किससे मेज़र करेंगे? इंगेजमेंट, यानी व्यस्तता से अपनी उत्पादकता मापें, नॉट अचीवमेंट। अचीवमेंट नहीं मापनी है, यानी उपलब्धियों को नहीं मापना है, राइट। आज जो कुछ भी करें ज़रूरी नहीं कि वो उत्पादक ही हो, लेकिन उसका कार्य आकर्षक और सुखद होना चाहिए, ठीक है। इसको कैसे लिखोगे कि not everything you do has to be productive, यानी जो भी काम आप कर रहे हो कोई ज़रूरी नहीं हो प्रोडक्टिव प्रोडक्टिव ही हो, ठीक है, but activity should be engaging and enjoyable, ठीक है। यानी जो भी एक्टिविटीज़ आप कर रहे हो वो इंगेजिंग होनी चाहिए और इंजॉयबल होनी चाहिए, मतलब आप उसको इंजॉय भी कर रहे हो। ऐसा नहीं है कि केवल आप प्रोडक्टिव के चक्कर में आप इंजॉय बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हो और वो काम आपको अच्छा भी नहीं लग रहा फिर भी आप करते जा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, राइट। तो ये आपको यहाँ पर सेंटेंस का मीनिंग और इसको आप आई होप समझ पाए होंगे कैसे ट्रांसलेट करना है इस पैसेज को, राइट। आगे बढ़ते हैं। ध्यान रखें कि कुछ भी ऐसा ना करना और प्रत्येक दिन अव्यस्त रहना ठीक है, यानी कुछ भी ना करना यानी बिल्कुल फ्री होना, ठीक है, या फिर प्रत्येक दिन अव्यस्त होना भी ठीक है, यानी वो भी सही है। तो इसको कैसे लिखेंगे? ये कीप इन माइंड, ध्यान रखें, ध्यान रखें वो कैसे लिखेंगे? Keep in mind that it is fine to spend some time doing nothing, यानी कुछ समय ऐसा भी बिताएं जिस समय कुछ ना कर रहे हो, यानी कुछ भी ना करना भी जो है ठीक है, सही है। And just being lazy each day, यानी कुछ हर दिन जो है कुछ टाइम बिल्कुल बिजी ना होने की बजाय बिल्कुल जो होना चाहिए लेज़ी टाइम होना चाहिए, या फिर ऐसा भी टाइम होना चाहिए जिस समय हम कुछ ना कर रहे हो, राइट। इसके बाद देखो यह वास्तव में आपकी कल्पना और आत्म जागरूकता में मदद करता है, ठीक है। इसको कैसे लिखेंगे कि this can actually help with your imagination and self awareness. आत्म जागरूकता का मतलब सेल्फ अवेयरनेस और कल्पना यानी इमेजिनेशन, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जो आपकी कल्पना और आत्म जागरूकता है उसमें हेल्प करेगा, राइट। तो इस तरह से इसको भी आप यहाँ पर ट्रांसलेट करोगे, राइट दोस्तों। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि आप सफलता प्राप्त कर सकें आपको परिभाषित करना होगा कि सफलता आपके लिए क्या मायने रखती है, ठीक है। ये काफ़ी अहम बेसिकली जो है यहाँ पर सेंटेंस है। इसको कैसे बनाओगे कि इससे पहले कि सफलता प्राप्त कर सकें, तो इसको कैसे लिखोगे, before you can achieve success, यानी आप सक्सेस जो है अचीव कर सको इसके पहले क्या करना है, you will have to define what success means to you. ठीक है, यानी सक्सेस आपके लिए क्या है, ठीक है, इसको परिभाषित करना होगा। सफलता आपके लिए क्या मायने रखती है, इस चीज़ को आपको परिभाषित करना होगा, राइट। हालांकि यह महसूस करने में वर्षों लग सकते हैं कि आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं। अपने जुनून और रुचियों की पहचान करने से आपको लक्ष्य निर्धारित करने में मदद मिलेगी। ठीक है, अब देखो ये कैसे ट्रांसलेट करोगे कि हालांकि यह महसूस करने में वर्षों लग जाते हैं कि आप जीवन में क्या करना चाहते हैं। पहले इतना सेंटेंस ट्रांसलेट, ट्रांसलेट करना है। तो हालांकि यानी कि while it may take years to realise what you want to do in your life. ठीक है, यहाँ तक हो गया। अपने जुनून और रुचियों की पहचान करने से आपको लक्ष्य निर्धारित करने में मदद मिलेगी, यानी पहचान करनी है। पहचान के लिए क्या यूज़ करेंगे, आइडेंटिफाइंग। ठीक है, आइडेंटिफाइंग मतलब पहचान करना। तो identifying your passion and interest will help you set goals, यानी आपके पैशन और इंटरेस्ट को जब आप आइडेंटिफाई कर लोगे, पहचान कर लोगे, तो उससे क्या होगा, आपके गोल्स जो है उनको सेट करने में आपको हेल्प मिलेगी, मदद मिलेगी, राइट दोस्तों। तो इस तरह से यहाँ पर आप इस पैसेज को ट्रांसलेट कर पाओगे, राइट। आगे दोस्तों बढ़ते हैं। अगर आपको इन चीज़ों को पहचानने में परेशानी होती है तो आप किसी दोस्त या परिवार के सदस्य से मदद मांगें। ठीक है, इसको कैसे ट्रांसलेट करना है कि अगर पहले इतना ट्रांसलेट करेंगे कि अगर आपको इन चीज़ों को पहचानने में परेशानी होती है, if you have trouble identifying these things, ठीक है, इन चीज़ों को पहचानने में प्रॉब्लम होती है, यानी ट्रबल होता है, परेशानी होती है, then ask a friend और फैमिली मेम्बर टू हेल्प यू। ठीक है, देन आपको अपने फैमिली मेम्बर, किसी फैमिली मेम्बर या फिर फ्रेंड से हेल्प मांगनी चाहिए, राइट। तो इस तरह से इसको आप ट्रांसलेट कर सकते हो, इस पैसेज को ट्रांसलेट कर सकते हो। और आई होप आप लोगों को बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा होगा कैसे इन पैसेज को इनको ट्रांसलेट करते जाना है लाइन बाय लाइन, राइट दोस्तों। तो इसी तरह से आप अच्छे से सारे ही पैसेजेस की प्रैक्टिस कर लेना, सारे वीडियोस को देख लेना, और इसके साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिल जाएंगी और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, राइट। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा, ठीक है। और बाकी आप बुक्स भी ले सकते हो जिनको तैयार करने के लिए डिस्काउंटेड रेट पे आपको बुक्स मिल जाएंगी सारी की सारी, राइट। और बेसिकली जो है एक वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.